नमस्कार किशान साथियों, उमीद हैं सभी किशान वाइस वस्त होंगे तो किशान साथियों आज अपने एकको के एक पोडेक्ट सांगरिका खाद के बारे में चर्चा करने वाड़े हैं कि सांगरी का खाद क्या है ये कैसे काम करता है और आपके इन बसलों में इसका इस्तमाल कर सकते हैं और इसका मार्केट में क्या प्राइज रेता है इन सबी पहलों के अपने बारिकी से आचरचा करेंगे तो किसान साथियो सांगरी का खाद जो है इपको कमपनी का जियविक हुरुरक है इपको सांगरी का यह समुंदरी सवाल से निर्मित दानेदार खाद है यह एक परकार से पोध विकास को पुरस्तान करता है और समुन्दर की विसेश खर्पतवार के लाल और बूरे सवाल किरत से जो यह बनाया जाता है सांगरिका खाद किसानों की पहली पसंद होने का कारण इसमें अनेकों परकार के पोसक तत्व पोद वर्दी हार्मोंस जैसे कही जेव परसानों से गुरपूर है पोदे पसल विकास के लिए मिट्टी में पाए जाने वाले पोसक तत्वों को यह ग्रेन करने में मदद करता है और यह पोडेक्ट जो है 100% और्गनिक पोडेक्ट है इसको सांगरिका जैड पलस को खाद समुन्दरी स्वालों से प्रापत किया जाता है सांगरिका में मुख्य रूप से ओगजिन, जिब्रेलीन, नाइटोजन, फासपोरस, पोटेशियम, केलिसियम, मेगनिसियम, सलफर, कोपर, आईरन, बोरोजिंक, अमीनो एसिड, मेगनिक जैसे कई पोसक तत्वबाए जाते हैं अनेंगे की सांगरिका का प्योग कैसे करते हैं, जो किसान भाई इपको सांगरिका का प्योग करते हैं, उन किसान भाईों को अलग से अन्य पोटेक्ट को मिलाने या लाने की कोई आवसकता नहीं होती है क्योंकि दानेदार सांगरी का खाद और सांगरी का लिक्विड खाद दोनों परकार से आपको मार्केट में मिलती है यह इपको कमपनी का बहुती सांधार और विस्वनी है खाद यह उर्वरक पोडेक्ट है जो पूरन रूप से जेवी खाद है यह एक ऐसी खाद है कि इसे किसी भी परकार के पसल कुड़ों में इस्तमाल कर सकते हैं पसलों की बात करें तो दान, तिलहन, दाल, फल फूल, साग सबजियां, गन्ना, चुकंदर, कपास, बागवानी और सिदियां अद्धी पसलों में यूज़ करना आपके लिए फाइदेमन रहता है सांगरिका खाद के परणाम इतने सांदार आते हैं कि किसान को किसी अन्य किसी परकार की खाद उरूरक देने की जूरत नहीं परती है इसकी मत्रा की बात करें तो सांगरिका दानेदार की मत्रा एक एकड में आर से दस किलोग्राम जड़ों के पास देना है और बाद में सिंचाई कर देनी है पूरी पसल में दिखते हम आप इसका दो बार इस्तमाल कर सकते हैं किसान भाईो दान देना योके बात यह है कि खाद पहली बार देते समय कम से कम पसल जो है तीस दिन की होनी चाहिए और दूसरी बार पसल के परिपक़ होने से पहले आप दे सकते हैं पूरी पसल जिवन चक्रे में लगबग आप इसको दो बार इस्तमाल कर सकते हैं उदारण के तो पर बताएं तो यदि कोई पसल सो दिन की है तो उसमें 25 से 30 दिनों दिन पहली बार और 65 से 70 दिनों में आप दूसरी बार इसका इस्तमाल कर सकते हैं सांगरिका इपको उत्पाद मुख्य रूप से दो परकार में आती है दानेदार सांगरिका और दूसरा जो है द्रवे सांगरिका यानि लिक्विड रूप में दानेदार सांगरिका का पसल जड़ों में दिया जाता है तथा बाद में सिंचाई करते हैं जबकि लिक्विड सांगरीका खाद का प्रयोग ड्रिप सिस्टम खेती में छिड़काओं के बाद सिंचाई का प्रयोग कर सकते हैं पहले सांगरीका का प्रयोग ड्रिप खेती में नहीं कर सकते थे लेकिन अब लिक्विड सांगरीका आने के बाद इसे हर परकार की खेती में इस्तमाल कर सकते हैं यदि किसान खेती डिप एरिगेसन कर रहा है तो सांगरीका च्रिकाविदी से आप इसका परियोग कर सकते हैं ये जानेंगे कि इसके इस्तमाल करने से क्या फाइदा आपको देखने को मिलेगा इसे पसल की बढ़वार या गरोत अच्छे तरीके से होती है किसी भी परकार की पसल हो उसके सुरवाती वस्ता में अधिकतम रदी प्रापत करने में मदद करता है पोदों को परतेक परकार के पसक ततो तथा विकास की परिस्तितियां बनाने में मदद करता है खेत की मिटी में पड़े पसक ततों को गरेन या किरिया सिल करने में मदद करता है नेक्स्ट पसल में जिंक, सलफर, बोरोन, आइरन, नाइट्रोजन आदी की कमी को दूर करता है सकरगंद, आलू, केले की पसल में स्टाज की मातरा जुए बढ़ाने में काम करता है सांगरी का और पसल में लगने वाले बुविन परकार के रोग, कीट जैसे तनाव आदी में परतिरोधक चमता को बढ़ाता है फल, फूल वाली खेती में फूलों की संक्या में वरती करता है तथा ने ने फुटाव में वरती करने में साहिक है पसल जड़ों की संक्या तथा तने की ने साखाएं निर्वान करने में यह जो सांगरी का मदद करता है गन्य की पसल में गन्य को सुडोल और मिठास में वरती करता है प्रकास इंसलेशन की किलिया को तेज और सुचारू करने में साहिता परदान करता है अगले टोपी की चर्चा करें तो इसका मार्केट में पराइज को लेके तो यह मुखे रूप से बाल्टी, बड़े चोटे, पॉली बेग तथा लिक्विड खाद बोतल में आती है इपको सांगरिका की किमत की बात करें तो यह अपने वजन बाव, ओनलाइन ओफ के इनुसार, अलग-अलग रेट रहता है इसे सांगरिका अथपाद की मानक पराइज आपको नीचे हम बता रहे है सांगरिका जड़ प्लेस की 10 किलो बेक की पराइज आपको 415 से 420 रुपे के बीचे मिलेगी सांगरिका लिक्विड की बात करें तो आपको एक लिटर का पराइज 500 रुपे सांगरिका गोल्ड 10 किलो बेक की बात करें तो 600 रुपे इपको सांगरिका 10 किलो बकिट की बात करें तो 415 रुपे और लिक्विड 100 एमल की बात करें तो 70 रुपे और लिक्विड सांगरी का 500 ml एक सो पेंटीस रुपे लिक्विड सांगरी का 500 ml दो सो साथ रुपे और लिटर मैंने जैसे बताया आपको 500 रुपे पर तिल्ग